तो आज मैं बनाने जारी हूं चीजी चिकन पाफ्स तो यहां पे देखिए इसका लोग किस तरीक लिता है आए चलिए अभी हम इंग्रेडेंस देख लेते हैं इसमें क्या क्या लगेगा तो यहां पे सबसे पहले मैंने एक पैन में ऑईल गरम कर लिया तकरीबन एक टेबल स् स्पून भरकर अद्रकलसन का पेस्ट आड कर लिया है इससे हम अच्छे से भून लेंगे ठीक है अच्छे से भूनने के बाद अब हम इसमें वेजिस मिलाएंगे पहले मैं डालूंगी इसमें स्प्रिंग ओनियन वाइड और चॉप्ट कैपसिकम और ग्रेटेड कैबिज य की थोड़ी सी रहनी चाहिए उतना ही सौटे करना है आपको ठीक है कम से कम पांच से साथ मिनिट तक के हाई फ्लेम पे आप इससे सौटे कीजेगा ताकि इसका क्रण्चीन जो है वो बरकरार रहे अब यहां पे मैंने बॉयल और श्रेड़ेड चिकन एड कर लिया है यह तक अच्छे कप दूद दाल देंगे हम इसके अंदर और इसे तकरीबन हम पांच मिनिट तक अच्छे से हाई फ्लेम पे कुप करेंगे अ अच्छे से कुप करने के बाद अब हम आगे इसमें आड़ करेंगे तकरीबन एक टीश्पून भर कर परिपरी पाउडर मसाला ठीक है अच्छे से मिला लेंगे हम परी-परी मसाला को ताकि सारा फ्लेवर जो है वेजीज में और चिकन में अच्छे से मिक्स हो जाए अब देख रहें दूद जो है वो पककर कम हो गया इसमें अब हम इसमें आगे के इंग्रीडियन्स भी आड़ करेंगे ठीक है तो अब सारा मिक्स ने के बाद अब यहां पर मिक्स करने के बाद यहां पर दक्रीबं 2ALK चीस के हम न diyorsun आप अपने च्छिस के चीज करते मैंने चीज को ग्रेट कर लिया, अब मैंने गैस का फ्लेम भी बन कर लिया, अच्छे से से एक मिक्स दे देंगे, ताके चीज हमारे मिक्सचर में अच्छे से मिक्सचर हो जाए, और गैस का फ्लेम बन करने के बाद अब इससे हम ठंडा होने देंगे, यहाँ पर देखिए मैं सब्सक्राइब केशार हम लाइब कब Whats in ला बंदाल कर हम इससे से फोल करेंगे आप अपने च्वार्विक का फोल इसे दे सकते हो मैंने इसे रेक्ट्रेइंगल का शेव दिया आप इसे ट्राइंगल का शेव भी दे सकते हो और इसे तीनों सब साइड सänger करेंगे आप एक फॉक की हेल्प से आप इसे सब साइड से प्रेस किजिएगा अपको प्रेस करना है ताकि जो साइड से हमारे हाद से क्ल्ड़ के वह अच्छे प्ली करते वक्त हमारी पेस्ट्टी जो है वह खुलेना ठीक है तो इस तरीके से आपको सारे साइड्स को एक फोक की हल्ट से हलकी हाथ से प्रेस करना है और सब कुछ रेडि कर लेना है देखे अभी मैं आपको दिखाते हूं सारे पेस्ट्टी लुग मैंने इसी तरह से अरेंज करके रे यह देखिए यह पेश्ट्री पफ लिया था मैंने यह लिया था अब हम योग का पार्ट जो है इसपे ब्रश करेंगे टीक है अच्छे से ताकि इस पे अच्छा सा color आ जाए एग योग को लेकए अच्छे से fat लेना है आपको और इस पे brush की help से pastry's के उपर आपको apply करना है सारी pastry's पे एक योग ब्रश करने के बाद हम इस पे जो sesame seed है कि सफेद तिल वू स्प्रिणकल करेंगे आप चाहो तो आप ब्लैक तिल भी स्प्रिंकल कर सकते हों टीक है सारे पेस्ट्री सेट को चाहो तो ब्लाक तिल भी इस पे स्प्रिंकल कर सकते हो लुक वाइज वो भी बहुत अट्रैक्टिव लगता है ठीके तो सारी पेस्ट्री स्पेसी तरीके से तिल को स्प्रिंकल करने के बाद हम इसे बेग करने के लिए रख देंगे ठीके बेकिंग प्रोसेस भी कैसा क्या करना है वो भी मैं आपसे शेयर करती हूँ तो यहां पर देखिए बेकिंग ट्रे मैंने आवन में डाल दिया है इसको हम 180 डिग्री पे 15 मिनिट के लिए बेक करेंगे अच्छे से और बेक करने के बाद इसका कलर कुछ इस तरीके का होगा देखिए मैंने कहा था ना आपसे कलर बहुत अट्रैक्टिफ पेस्ट्री हमारी बनकर तयार हो गई है यह देखिए इसका लुक देखिए कितना अमेजिंग लग रहा है यह बहुत गरम है बहुत गरम है अब मैं आप से क्रंची और अंदर से उतना ही क्रीमी बना है यह देख रहे हैं तो इस रेसिपी को आप जरूर ट्राइ कीजिएगा चिकन पेस्ट्री पॉफ बनकर रेडी हो गया है इसे जरूर ट्राइ कीजिएगा और मुझे अपना फीडबैक जरूर देजिएगा टेक केर अलाहाफेज कीजिए जरूर